हलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके भी चैनल वीटी एंड हेल्दी में आज हम जानेंगे की स्तरह आप असमय गिरते, पत्ते और कमजोर बालों को बचा सकते हैं तो दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले यहां मिलेगी आपको स्वास्थे और सौंदर्य से संबंधित आवश्यव जानकारी पस थोड़ी सी साब्धानी और इस उपाय को करके बचा लीजिए अपने गिरते बालों को बढ़ता प्रदूशन न केवल सांस की समस्याएं पैदा कर रहा है बलकि हेर फॉल का भी कारण है इसलिए हम आपको कुछ ऐसे घरेलू नुसके बता रहे हैं जिनसे आपके बालों का गिरना बंध हो जाएगा फूद पानी पिएं सर्दियों में पानी पीना कम न करें खास्तोर से यदि आपके बाल गिर रहे हैं तो रोजाना आठ से दस क्लास पानी जरूर पिएं पानी बाल में होने वाले फंगल इंफेक्शन को रोपता है सिर में होने वाले फंगल इंफेक्शन हैर फॉल की बड़ी वज़े है शेंपू से पहले औल हैर फॉल कम करना है तो शेंपू करने से पहले औल लिंग करना न भूले दरसल औल लिंग के बिना ही शेंपू करने के बाल रूखे हो जाते हैं और तूपने लगते हैं, सब ताहमें दो से तीन बार हैर ओलिग करें, इससे आपका हैर फॉल रुखेगा और बालों की चमक भी बढ़ेगी। ऐलोवेरा, बालों और तवचा पर ऐलोवेरा जादूई असर करता है, ये न केवल हैर फॉल रुखने में मददकार है, बलकि बालों की दूसरी समस्याए जैसे डैंडरफ और कम रोथ से छुकारा भी दिलाता है, घर में ऐलोवेरा का पेस्ट बनाकर इसे बालों पर लगाए बजार में भी आसानी से इसका जेल उपलब्ध है, जंक फूद से रहें दूर, अन्हेली इटिंग हैबिट से हेर फॉल होता है, इसलिए खाने में ज्यादा से ज्यादा पॉश्टिक चीजे ले, खास्तोर से प्रोटीन यूप पोजन करें, मसलन सोयावीन, अंडे, लोफे में कम होंगे और चमकदार भी बनेंगे, चाय कॉफी कम ले, चाय और कॉफी में कैफीन होता है, जो बालों की सेहत पर नकार अत्मक असर डालता है, डॉक्टरों और विशेशग्यों की माने तो गो जाना चाय और कप, फी की जगे है, अगर आप जूस और ब्रीन टी पिए अगर जानकारी अच्छी लगी, तो इसे लाइक और शेर जरूर करें, आप अपनी प्रोब्लेम कमेंट कर सकते हैं, हमार कोशिश रहेगी कि आपकी परेशानी का निदान आप तक पहुंचा सके, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद